नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रिलायंस के वीकेंड एनालिसिस की वीडियो में। नेक्स्ट वीक जो कि अपना थर्ड ऑफ अक्टूबर से सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर तक रहेगा, उस उसमें रिलायंस को हम एंटिसिपेट करने की कोशिश करेंगे। चार्ट पे हमारे पास जो इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रिंट है उसके बेस पे इस आने वाले हफ्ते में रिलायंस क्या मूव दे सकता है उसको हम जानने परखने की कोशिश करेंगे। लास्ट का जो हमारा व्यू था वो था कि एक नो ट्रेडिंग जोन के अंदर रिलायंस रहेगा, तो वहाँ पे हम कुछ ट्रेड नहीं करना चाहेंगे जब तक ये नो ट्रेडिंग जोन ना टूटे। फिर वो उसी वीक की आ, मतलब आगे आने वाले टाइम में क्या उस नो ट्रेडिंग जोन के बाहर निकल रहा है क्या है वो सब यहाँ देखेंगे परखेंगे। उससे पहले बता दूं भैया, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, यहाँ मैं सिर्फ अपनी पर्सनल स्टडी आपके साथ शेयर करता हूँ। इन केस आप इस वीडियो के बेस पे भी ट्रेड लेते हैं तो वो आपकी सहमति है दोस्तों इस वीडियो के साथ। मेरा कोई आपको कहीं से प्रोत्साहन नहीं है कि आप बाय कीजिए सेल कीजिए, कुछ भी किसी प्रकार से, वो आपका अपना डिसीजन है, आपका अपना प्रॉफिट, आपका अपना लॉस। तो जो ये नीचे की तरफ कहानी चल रही है रिलायंस की, वो एक आप देखेंगे डाउनवर्ड पैरेलल चैनल के अंदर चल रही है, ठीक है। और ये जो नीचे मैंने जोन मार्क किया हुआ है ये वाला पिछले हफ्ते का ही है ये, इसमें ये देख सकते हैं आप। और कहानी वहीं से स्टार्ट होती है जहां पे पिछले हफ्ते खत्म हुई थी कि जब तक ये इस इस जोन के, देखिए यहाँ पे अगर आप ट्रेड लेते हैं, आप इन कैंडल्स को देखिए, इन कैंडल्स को देखिए, इन कैंडल्स के अंदर अगर आप ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे तो आप फंस के रह जाएंगे, आपको मूव नहीं मिलने वाला। ये इन कैंडल्स के अंदर मतलब कुल मिला के कहानी ये है कि जब तक ये जो जोन है इसके अंदर प्राइस रहेगा, ना तो बाय का ट्रेड बनेगा ना सेल का ट्रेड बनेगा। ये लास्ट वीक चर्चा की थी हमने, यही मैं इस वीक आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो पीछे की रिलायंस की वीकेंड की एनालिसिस को जरूर देखिए। रिलायंस को हम बहुत एक्यूरेटली प्रेडिक्ट कर पा रहे हैं, तो वो वीडियो देखने के बाद ही इस वीडियो को देखिएगा। अब ये जो जोन है ये दोस्तों कुल मिला के यहाँ पे जो मैंने डाला था ये है तेईस सौ पचास से लेके तेईस सौ बीस, ठीक है। और रेजिस्टेंस का काम करेगी ऊपर वाली लाइन, यहाँ पे इसके बीच में अगर ये मूव करता है तो ये ऊपर वाली लाइन जो है रेजिस्टेंस का काम करेगी। बट हम क्या इसको कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। ये अगर आप कोई पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहा है, वीकली बेसिस पे ट्रेडिंग कर रहा है, वो सिंपल क्या करेगा, इस जगह सेल करेगा, इस जगह बाय करेगा, इस जगह सेल करेगा, इस जगह बाय करेगा। पर ये नीचे आने में पंद्रह से बीस ट्रेडिंग सेशन ले रहा है, ऊपर जाने में पंद्रह से बीस ट्रेडिंग सेशन ले रहा है। तो फिलहाल जो नीचे की तरफ सपोर्ट है, तो जब तक ये तेईस सौ बीस, देखिए कुल मिला के अगर चार दिन का वीक है ना, तो ये तो खैर आपके पास पकड़ा होना चाहिए क्लोजिंग बेसिस के लिए, पर अगर आपको ट्रेड लेना है, सिंपल है दोस्तों, बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी आपको मैं बता रहा हूँ नेक्स्ट वीक के लिए। जो पिछला हमारा वीक निकला है, हालांकि आप किसी भी चार्ट में ये स्क्रिप्ट में मेरे जो लर्निंग की वीडियोस जो पड़ी हैं टेलीग्राम पे वो पड़ी, सबसे बड़ी कैंडल कौन सी है? एक दो तीन चार, ये पूरा वीक निकला है अपना, फ्राइडे, थर्सडे, वेडनेसडे, ये है ट्यूसडे, ये है मंडे। तो ये, ये जो थर्सडे का दिन था, इसी में इसने वीक का हाई लगाया, इसी में इसने वीक का लो लगाया। बस इस कैंडल का हाई पकड़ लो, इस कैंडल का लो पकड़ लो, यही रेंज स्पेसिफाई की है मैंने आपको लास्ट वीक की वीडियो में। ये पूरी रेंज इसने एक दिन में टेस्ट की है। ऊपर की तरफ लेवल है टू थ्री एट फाइव, नीचे की तरफ लेवल है टू थ्री टू जीरो, ये रहा। अगर मार्केट रेंज बाउंड रहेगा तो वो इसी, इसी बीच में घूमता रहेगा, जैसे ये इसी, इसी बीच में घूमता रहेगा। तो यहाँ पे जो छोटा ट्रेडर है जो कॉल पुट में काम करता है वो भैया हो जाएगा बर्बाद, है ना। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा, जब तक ये थर्सडे का हाई, जब तक ये थर्सडे का लो टू थ्री एट फाइव मोटा मोटा लिख, वैसे तो मेरे ख्याल में टू थ्री एट थ्री था, वो नीचे की तरफ तेईस सौ बीस, ये इसके नीचे ट्रेड करे तो आपका पुट का ट्रेड है, ये इसके ऊपर ट्रेड करे तो आपका कॉल का ट्रेड है। कॉल का ट्रेड रहेगा इंट्राडे। क्यों रहेगा वो भी आपको समझाता हूँ। कॉल का ट्रेड इंट्राडे इसलिए रहेगा क्योंकि ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। चाउट चार्ट क्या है, वो डाउनवर्ड ट्रेंड में है, ठीक है। चार्ट क्या है, वो डाउनवर्ड ट्रेंड में है, तो ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस क्रिएटेड है, ये जो जोन है, ठीक है। कॉल को कैरी नहीं करके जाना, वो कॉल का ट्रेड बनेगा वो इंट्राडे बेस बनेगा। पुट का तेईस सौ बीस के नीचे अगर पुट का ट्रेड बनेगा और इसी के नीचे रिलायंस क्लोज भी करता है तो आप पुट को कैरी कर सकते हैं, क्योंकि चार्ट में स्क्रिप्ट जो है वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। आई होप आपको चीज़ समझ में आई होगी। ये देखेंगे आप, अगर ये जोन को तोड़ के क्लोज करते हैं नीचे तो कम से कम यहाँ तक के टारगेट ओपन है, और आन, आगे आने वाले दिन में हम रिलायंस को यहाँ तक देख सकते हैं बाईस सौ चालीस तक।
ठीक है, ये देखिए ये गया कैसे था, ये एक ऐसे मोड में गया था, ये आ कैसे रहा है नीचे, ये एक ऐसे मोड में नीचे आ रहा है। तो कम से कम यहाँ तक तो ये आना चाहिए 2280, ठीक है। और मुझे लगता है कि 2240 तक भी हम रिलायंस को देख सकते हैं, 2240 तक। पर इसका ट्रेड कब बनेगा, जो मैंने अभी आपके साथ लेवल शेयर किया, ये थर्सडे का लो 2320, ठीक है। देखिए है क्या, बहुत कंसोलिडेट करता है, पर जैसे ही इस लो को तोड़ता है एक 4-5% का मूव है, फिर एक कंसोलिडेशन है 15 से 20 दिन का, जैसे ही इस लो को तोड़ता है फिर 4-5% का मूव है, जैसे ही इस वीक के लो को तोड़ेगा, वीकली लो को तोड़ेगा, ठीक है, ये चार्ट को आपको क्लियर दिख जाएगा अगर मैं वीकली कैंडल, बस ये, ये वीक का लो वही कैंडल है, थर्सडे वाली कैंडल होगी भाई साहब, सीधी सी बात है। यहाँ देखेगा आपको 2325 है, आप लेवल 2320 लिख के रखिए दोस्तों, ठीक है, 2320, मैंने थोड़ा ये वाले लो पकड़े हैं, ठीक है, 2320, 2320 भी नहीं लिखा जा रहा, 2320, इसके नीचे 5 मिनट की कैंडल क्लोज करके अगर ट्रेड करने लग जाता है, है ना, तो आप सेल की गाड़ी में बैठ जाइए, फिर ये टारगेट है बस, फिर इस वाले जोन में आएगा पोजिशनल बेसिस। अब वीकली चार्ट लगा रहा हूँ तो टारगेट जो है बड़ा निकल के आ रहा है, तो ट्रेड भी आपका कम से कम 10 से 15 दिन से प्लस का निकल के आ रहा है, ठीक है। हालांकि जब मुझे पूरे एक वीक की चर्चा करनी है तो डेली टाइम फ्रेम पे मैंने आपको लेवल बता दिया, 2-3% का मूव आपको इसके नीचे मिल सकता है 2320 के नीचे, ठीक है, चालीस, तीस, चालीस, पचास पॉइंट का मूव आपको इसके नीचे मिल, मतलब 2280, ठीक है, 2285, 2290, 2275, इस प्रकार के टारगेट आपको इस लेवल के नीचे ही देखने को मिलेंगे। और अगर हाई को क्रैक कर देता है 2385 को, तो जैसे ये नीचे आके ऐसा एक ऊपर का मूव दिखाया है ना इसने बार बार ऐसे, तो फिर एक ऊपर का मूव हमको यहाँ तक का देखने को मिल सकता है 2440 के आसपास तक। बट उसकी कंडीशन क्या है, ये 2385 को क्रॉस करना चाहिए। तो सिंपल है, कुछ इसमें खुरपैची नहीं करनी है, उंगल नहीं करनी है, कहते हैं ना वो उंगलबाज आदमी नहीं बनना कि उंगल करना है किसी को, जैसे जो ट्रोलर होते हैं वो उंगलबाज होते हैं, पर आशीर्वाद होता है दोस्तों, ट्रोलिंग, ट्रोल होना भी एक आशीर्वाद है। तो ये तेईस सौ बीस यहाँ पे काट, नीचे की तरफ काटने के लिए, तेईस सौ पिचासी ऊपर की तरफ जाने के लिए, बट यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड नहीं करना। इसके नीचे कोई कैंडल क्लोज करके मिलती है तो ज़रूर कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, अपने ट्रेड को आगे लेके जा सकते हैं। इतना फ़र्क है क्योंकि स्क्रिप्ट जो है ऊपर से नीचे आ रही है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात दिन के लो को तोड़ा तो आपको प्राइस थोड़ा नीचे भी मिला, बट ये प्राइस कितना नीचे जाएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि चार्ट जो है ऊपर नीचे से ऊपर आ रहा है, है ना। तो जब तक कोई नया स्विंग लो ना तोड़ दे तब तक आपका ट्रेंड जो है कंफर्म। देखिए ये इसको तोड़ के नीचे की तरफ आया, ये अगर ये हाई के ऊपर ही मेंटेन रहता, ठीक है, यहीं पे मेंटेन, दूसरे दिन तो नीचे घुस जा रहा है। तो जब तक ये ऐसे हाई को कोई क्रॉस करके ऊपर की तरफ नहीं निकलेगा तब तक भैया प्राइस में कोई चेंज नहीं है, प्राइस एक्शन में कोई बदलाव नहीं है। आई समझ बात? ये इसने हाई बनाया, फिर एक नया हाई बनाएगा, फिर एक नया हाई बनाया, फिर एक लो, कहीं भी ब्रेक नहीं हो रहा है। लो कहाँ पे ब्रेक हुआ? लो यहाँ पे ब्रेक हुआ ये, तो इट मीन्स एक डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर स्टॉक आ चुका है। अब हाई कोई ब्रेक नहीं हो रहा, आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये, ये इसके ऊपर निकल के जब ये हाई को ब्रेक कर दे, मतलब कि चौबीस सौ अस्सी के ऊपर जिस दिन क्लोज करना चालू कर दे, तब आपका कॉल साइड का ट्रेड बन जाएगा। ये बनेगा जब रेजिस्टेंस को काटता है, ठीक है। बाकी कॉन्ट्रा ट्रेडिंग भी कुछ होती है बट वो बहुत रिस्की होती है। तो ठुकते हुए स्टॉक को बाय ना करें, ठीक है, चढ़ते हुए स्टॉक को ठोके ना। चलिए, तो ये है भैया रिलायंस अगले हफ्ते के लिए तेईस सौ बीस नीचे की तरफ, तेईस सौ पचासी ऊपर की तरफ, इसके बीच में again no trading zone Reliance का, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.